आज में आपको अपसेस्यू कमपल्सिव डिसॉडर यह मंत्र की ब्यमारी इसके बारे में जानिकरी देने वाला नुद्धा क्या है कि यह जो लोग है जिनको यह समस्या है इनको दिमाग में बार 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 एक ही विचार आते रहे और वो इतने बार बार विचार आएंगे वो कि वो विचार आने के बाद में उनको बाकी काम करना बहुत ही मुश्चिल हो जाता है एक विचार उनने पकड़ लिया उनको बार बार विचार आते हैं तो नॉर्मल वेक्ति को भी कुछ हद तक ऐसे बार बार की विचार आते रहें मगर वो विचार 15-20-30-60 एक मिनिट रहें वो विचार आते हैं वो विचार हम बूल कि हम और जो कोई विचार हमारे पास में आता है सामने आता है या कोई काम अ था है वो काम के उभर मुष्ण क्रृचिकरना चाहला कर दें यह लोगों को होता क्या है उस लोगों को कि एक वोई विचार उनको कुछ मिनिट तक, मतलब 10-15 मिनिट, 10-10 गंटा, 1-2 गंटा वो पार बार वार विचार आएंगा। विचार पार वार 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 विचार ने आएंगा, मेरा घर बराबर नहीं गंदा रहें, मैंने साफ करना चाहिए। तो वह विचार आएंगा। उनको कोई घरवालों के बारे में, कि बाए ने, मेरा प्यारा वेक्टी जो है घरका, मेरा बेटा, मेरी माँ या मेरी पत्नी या पती, है न उमर जाएगा। ऐसे विचार आते हैं। तो वह विचार जब आते रहते हैं, तो इतने वह विचार उनको सताएंगे। कि फिर उनको बाकी कुछ काम भूब करी सकते हैं। अब यहां तक तो ठीक है, समझे विचार आरे बार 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 और और वह विचार आरे उनको सुना रहे। अब कुछ वेक्ति जो है, उनको विचार तो आती ही है, और विचार उनके ऊपर उनको और ही विचार आता है कि अभी मैंने कुछ तो भी कृति करमा चीदू, और मैं कुछ कृति करूँगा, तो जो मैं सोच रहा हूं वह ऐसा हूंगा नहीं, इसका मतलब यह है, कि समझे मैं म क्षादो का विचार है, यह विचार में कोई तक्षी नहीं है, ऐसा होने वाला है, अभी तक ऐसा हो भूत नहीं है, मुझार आना है कि मैरा बच्चा मर गया है। और वो इतना सताता है, फिर मुझे दूसरा विचार आएंगा, भगवान को मैं नमस करता हूं, यह भगवान भुद मेंगी वीचार दाए गए वीचार करो भगवान को प्राषणा करो तो ऐसे महें प्रुटिकर्म सुब्सक्रा गस। कि मेरी हाथ मा गंध हैın. गंध याथ में बिक चलागे चलो, की रहां थो, रहां दोलू, तो रहां दोलूँगा, जफिर जागा ऒाएगेंगा किन्ये हांप दो गंध ही, वे बराबर हो ही न anniby तो फूरो ही जाय और पाद से digital फाण साम्ट बढ़ेंगा. फिर थोड़े की जायान मेरी हाथ गंदे, फिर जाओंगा तिर आतुम गूंगा। युटी असा इतने बार हो जिएगा कि भर भर को जाके मैं हाथ गुम जाएक। कोई लोग नखता है कि मैरे कपड़े जो हैंना वो बंध हो गए। पर बार बार कप्ड़े जोएंगा, फिर नहीं मैं आना अशुद्ध हो गया हूं, तो मुझे नहाना पड़ेगा, और एक बार मा कि मेरा सन्तुष्ट्य होती नहीं है, फिर मैं दो बार, तीन बार, चार बार तो एसे लोग एक गंडा, दो दो गंडे बातरुमें बैठे रहे पर कुछ लोग बोल देगे, नहीं मैं पाप किया है, या मुझे कुछ भी, मेरा कुछ भी खराब हो जाएगा, कुछ भी घडबड हो जाएगी, तो मैंने भगवान की प्रातना करना जाएगा, तो मैं पूझा करने बैठूँगा, और पूझा फिर एक गंडा, दो गंडा, तिन दिन गंडा पूझा ही कर रहा है, क्योंकि मैं पूझा नहीं करूँगा, तो फिर वैसा हो जाएगा, जो विचार आ रहे कलती, गलत, वो हो जाएगा, ऐसा लगता है, तो लोगों को अकसर, बार-बार हाद दोना, बार-बार ना लेना, बार-बार घर साफ करना, जा रहेंगा, कि लैटरिन हुई नहीं है, तो फिर वहीं बैठे रहेंगे, एक गंडा, दोदू, गंडा और लैटरिन में बैठे रहेंगे, ताकि वो लैटरिन पूरी एक पार समाना नहीं हो गए, कि लैटरिन हो गई, तो वो बाहर रहेंगे, लोग उनको पूरे एक दिन प्रफेक्शनिस्टिक होते हैं और उनको सब चीजे परफेक्शनिस्टिक होते हैं। तो घर लोग अच्छा दिखता है। सुन्दर दिखेगा। ये लोगों को प्राब्लेम होता ही एक खुद को और फिर ये लोग घर के बाकी लोगों को भी तक्लिफ दें। वो कैसी कि जो बिमार है उतु बलेंगा मैं हाथ दोलूंगा पैर दोलूंगा ये नामगा। जो बाकी लोगों को पुरा दिन निकल जाता है और बाकी लोगों को भी ये बूलेंगे नामगा। हम को कुछ लोगों को थोड़ी मात्रा में तो सब को रहता ही है। किसा हम क्या करते है। नॉर्मल आदमी ये सा लॉप चेक करना, ताला चेक करना, तो हम एक बार लगाएंगे और एक दो बार और और चेक कर लेंगे। होना है तो जिर्फ पार दो, मतला नॉर्मल मात्रा में ये सा चलते हैं, तो ये लोग जो स्टेर कैसे, पायरी जो है, वो गिनेंगे और उपर जाते जाते हैं, गिनते गिनते जाएंगे। तो ये सब आगे इतनी बीमारी बढ़ने के भएले ही, तो इसमें 100% रिकोरी होते हैं, तो आज हो हमारे देश में जो ऐसे लोग पीडिद है ये बीमारी से, वो समझा अच्छे होते हैं, उनका जीवान अच्छे होते हैं, अच्छे होते हैं। अच्छे होते हैं, ये समय के बीमारी से जाएंगे। झाल, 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 झाल.